जीफानडाब डाउनलोड करें और देखें पूरे एपिसोड बिल्कुल फ्री इससे एक बात पता चलती है क्या वो यह कि बिल्यानी कितनी बेस्वाद थी अपने पिर्यानी को बेस्वाद कहा लो फिर और सुन लो बिल्कुल ठीक तो कहा गलत क्या कहा इसमें ऐसा है भाभी जायका चखनी के लिए न जुबान की जरत होती है और वो तु बग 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 जबान से जायका कहा परखा जाएगा तो हमारी बिर्यानी बेस्वाद नहीं है आपकी दुबान उमर्दराज हो गई है लो फिर और सुन लो क्या का तुमने हमारी जबान को उमर्दराज बोल रही हो मतलब तुम हमको घुमा फिरा के बूड़ी कहना चाती हो एक बात तुम हमारी भी कान खुल कर सुन लो अपने आपको ना ऐसी बल खाती हुई गोरी हसीना मस समझो बूड़ी तुम हो गई है अरे भटूरे जैसी पूस ही जा रही हो बिल्कुल अरे जहां तहां जब देखो मार पचाड खाके बिहोशी हो जाती है जब अबने हमें भटूरा का हम स जूले भटूरे पसंद है और खुद को देखाया अपने आईने में को भी कुपोशन की शिकार लगती है एकदम एकदम तंकाल दिखती है अपको अंकाल कोई भी देखके हम तुम को कंकाल दिख रहे हैं इसको जीरो फेगर कहते हैं सफेद रंगी भूत नहीं लगती हो बि बर्फी ही कहें कि समझ लो ऐसा है भाबी हम यह अपने पिर हम नूर बितार के रखते है हम लो फिर और सुलो बहला आटा की बोरी को कहते पलकों पर बिटा सकता है हमारे और मिया के बीच न एदम रूहानी मुहबबत है हम कहना तो मिया फलक से चांद बिला सते है अच्छा तो पताना जरा पिछली बार कब तुम्हारे मिया फलक पर गए थे और चांद लेकर आय थे जामीन पर अरे कोई सेल्फी अलपी तो खीची होगी दिखाओ उमको वो हमने मंगा नहीं था ना बिचली बार तो इसलिए लेकर नहीं आए अब मंगा लेंगे और फिर आपकी भी फोटो खीचेंगे आप कहेंगी तो अरे जाने दो सखीना तुम इस बात को मान लो कि मिर्जा भाइजान तुमसे उतना प्यार नहीं करते हैं जितना हमारे मिशा जी हमसे करते हैं क्यों माने हम आप जाने दीजे हमारे मिया हम ते मेताशा मौबबत करते हैं हम जो कहेंगे वो करेंगे जीवाव आप डाउनलोड करें और देखें सारे एपसोड बिल्कुल फ्री